पॉलिनॉमियल की कुछ आइडेंटिटी आप क्लास एर्थ में सीख के आचुके हो उन में से जो सबसे पहली आइडेंटिटी थी वो मैं यापर बोर्ड पर लिख रहा हूँ Consider करिए आप दो पॉलिनॉमियल इस इस पॉलिनॉमियल इन टू वैरियेबल ये दो पॉलिनॉमियल को मैं आपस में मल्टिप्लाई करा रहा हूँ मल्टिप्लाई प्रोड़क्ट जब मैं इनको प्रोड़क्ट कराऊंगा तो इनको प्रोड़क्ट कराऊंगा by just expanding इसके बाद y का प्रोड़क्ट कराऊ जाएगा किस से? किस से? यही तरीका हमने सीखा प्रोड़क्ट कराने का पहले x का होगा इस से फिर y का होगा ये लिग दिया मैंने अच्छा अब इसका मल्टिप्लाई करा रहा हूँ x का multiply x से कराएंगे तो x square x का y में कराएंगे तो x y plus y का x में कराएंगे x y plus y का y में कराएंगे y square यह आ जाएगा, यह समझ आया है, छीक, इसके बाद x square ऐसे ही ठीक है plus x y plus x y, मिलकर कितना, plus का 2 x y, okay and plus का y square, यह सब किसके equal चल रहा था, x plus y multiply by x plus y और इस quantity को लिख सकते हैं, x plus y का whole square so this is the first identity, जिसको हमें use करना है, class 9 में x plus y का whole square किसके equal होता है, x square plus 2xy plus y square, check similarly, ध्यान दीजिए, यहाँ पर x minus y और x minus y को consider कीजिए, इसको check इसको मैंने consider किया और बस इसको expand कराया, जैसे मैंने पहले कराया था x के साथ किसको multiply होगा, x minus y का, इसके बाद यहाँ क्या लिखा हुआ है, minus y, तो यहाँ लिखा जाएगा minus y और इसके बाद फिर से minus y का multiply किस से? x minus y से, फिर से देखिए, पहले इस x का multiply इसके बाद माइनस Y का हिससे होगा, यह लिखा हुआ है, चीक, अब इसको मल्टिप्लाइ करा दीजिए, प्रोडट कराईए, X into X, X square, X into Y, minus XY, minus Y into X, minus का XY, minus minus, plus Y into Y, Y square, यह आ जाएगा, ओके, इसके बाद, X square ऐसे ही ठीक है, minus XY, minus XY, minus का 2XY, और plus में क्या चल रहा है, Y square, और इस quantity को मैं लिख सकता हूँ, X minus Y whole square, तो यह वो second identity है, जो आप class 8th में भी पढ़के आ चुके हो, लेकिन class 9th में भी यूज करोगे, X minus Y whole square is equals to, X square minus 2XY plus Y square, छीक, आपने यह consider किया तो एक identity बनी, यह भी यह consider किया तो एक identity बनी, इसी तरह से, मैं एक और term लेकर चल रहा हूँ, एक और term consider करिए, X minus Y, या plus Y, और X minus Y, पहले मैंने दौनों जगह X plus Y लिया, फिर मैंने दौनों जगह X minus Y लिया, अब third, एक जगह plus ले रहा हूँ और एक जगह minus ले रहा हूँ, इसको solve करके देखना चाहता हूँ, मैं क्या ब X minus Y से, just expand कर रहा हूँ, इसकी बाद plus Y का product कराना है, मुझे किस से, X minus Y से, ये, छीक है, कराईए product, X into X, X square, X into Y, minus XY, फिर से, Y into X, plus XY, Y into Y, plus or minus, minus, y into Y, y square, छीक, किये, अब इसके बाद, minus का XY और plus का XY, cancel out हुए, क्या बचेगा, X square minus Y square, और ये सब कुछ इक्वल चल रहा था, X plus Y, and X minus Y के, ये वो third identity है, जो आप use करेंगे, exercise 2.5 को करने के लिए, third identity, ये समझ आया, तो आप कोई भी एक चीज consider कर रहे हैं, उसको थोड़ा सा expand कर रहे हैं, solve कर रहे हैं, और आपके सामने एक identity आ जा रही है, इस बात का मतलब ये है, कि जब question इस form में होगा, तो हम value यहाँ ना put करके, बारवार expand ना करके, direct value यहाँ पर put कर देंगे, identity क्यों बनाई जा रही हैं, क्योंकि हमें बारवार expand ना करना पड़े, इसलिए हम direct यहाँ पर put करेंगे, क्योंकि यह जो result आया है, यह expand होने के बाद, solve होने के बाद आया है, यह समझा रहा है, क्यों बना रहे हैं इन identity को, छेक, fourth number consider करिए, x plus a and x plus b, x यहाँ पर variable है, और a और b कोई real number है, छेक, इसको मैं expand कर रहा हूँ, तो सबसे पहले इस x का product कराए जाएगा, किस से, x plus b से, plus a का product कराएंगे इसके बाद, फिर से, x plus b से, छिक, इसका product करा दीजिए, x into x कितना, plus bx, x का मल्टी बाद b से कराएंगे, bx आएगा, plus a का मल्टी बाद x से, x plus a b, यहाँ जाएगा, x क्यारे से ठीक है, plus, इन दौनों मेंसे क्या common है, तो क्या बचेगा a और plus b, और plus में क्या चल रहा है, a, b, यह हमारे पास एक और identity बन गई, x plus a, product में क्या है, x plus b, तो वो किसके एक्कल होता है, x square, plus a plus b, multiply by x, plus a b, चिक, इस तरह से, यह थी आपकी fourth identity, इसके बाद, जान दीजिए, एक और identity कंसीडर करा रहा हूँ, x plus y plus z, और मैंने फिर से लिया, x plus y plus z, यह quantity, यह दोनों quantity मैंने कंसीडर की, और इनका मैं product कराता हूँ, product कराना बिलकुल आसान होता है, पहले इस x का इस bracket में multiply होगा, इसके बाद, इस y का होगा, इसके बाद, इस z का होगा, यह, ठीक, या तक तो बात आती है समझ में, पहले इस x का multiply, फिर y का, फिर z का, यह, ओके, अब इसके बाद product कराईए, x into x, x square, x into y, xy, फिर से x into z, xz, x का हो चुका, ठीक, इसके बाद हमें कराना है, किसका, y का, y का product कराईए, y into x, xy, plus y into y, y square, plus y into z, yz, इसके बाद, plus z into x, zx, ok, z into y, zy, plus z into z, z square, यह, ठीक, यह, हमारे पास solve करके आया, इसको मैंने थोड़ा सा arrange किया, arrange किया कैसे, सबसे पहले लिखा किसको, x square को, यह मैंने लिख लिया, अच्छा, इसके बाद मैंने लिखा y square को, छीक, इसके बाद मैंने लिखा z square को, यह, जो जो quantity मैं लिखता गया, उसके नीचे मैंने यहाँ पर line खीची हुई है, छीक, अब इसके बाद देखिए, xy यहां लिखा हुआ है छीक, xy यहां भी लिखा हुआ है दो जगा xy लिखा हुआ है तो xy प्लस xy मिलकर कितना 2xy यह xy और यह xy consider हो चुका 2xy, छीक, फिर से यहां yz लिखा हुआ है यहां भी yz लिखा हुआ है तो yz और yz मिलकर कितना 2 yz यह yz और यह yz छीक अब हमारे पास क्या बचा xz या zx जिसे आप कह सकते हो zx प्लस zx मिलकर कितना 2zx यह यह जो quantity हमने solve की है यह इसके एकोल चल रही थी और इस quantity को लिखाया सकता है x प्लस y प्लस z का क्या whole square तो यह हमारे पास एक और formula आ गया एक और identity बन गई x प्लस y प्लस z का whole square क्या होता है आंसर है x square प्लस y square प्लस z square प्लस 2xy प्लस 2yz प्लस 2zx छीक तीन identity ऐसी थी जो आप class 8 में पढ़के आ चुके हो वो कौन-कौन सी है number 1 a प्लस b का whole square number 2 a माइनस b का whole square और number 3 a प्लस b a माइनस b छीक इसके बाद class 9 में जो आपने पहली बार दिवा आइडेंटिटी देखी है वो यह है आपके सामने a प्लस b प्लस c का whole square क्या होता होगा a square प्लस b square प्लस c square प्लस 2ab प्लस 2bc प्लस 2ca यह यह आपके सामने बन जाएगा यह समाझ आ रहा है छीक इसके बाद एक और term में consider कराता हूँ देखे ज्यान दीजिए सबका ध्यान बोर्ट पर रहेगा very important वाली एक identity पढ़ लेते हैं x प्लस y whole q इस तरह से कहीं पर लिखा हुआ है क्या लिखा हुआ है x प्लस y whole q ओके x प्लस y whole q को मैं ऐसे लिख सकता हूँ x प्लस y और x प्लस y का whole square दो पावार अलग कर ली एक अलग कर ली ओके ऐसा मैं कर सकता हूँ छीक अब इसके बाद x प्लस y ऐसे ही ठीक है x प्लस y का whole square हमने अभी अभी पड़ा है वो हमने निकाला था कि कहीं अगर x प्लस y लिखा हो x प्लस y का whole square लिखा हो तो वो इक्वल होता है x square प्लस 2xy plus y square के ठीक है तो मैंने यह आपर लिख लिख लिया x प्लस y का whole square x square plus 2xy plus y square इसको यह लिख सकता हूँ मैं ठीक अब इसके बाद ध्यान दीजिए expand कर रहा हूँ कैसे करा रहा हूँ product करा रहा हूँ x का product पहले होगा किस से इस bracket से ठीक x का हो चुगा अब इसके बाद किसका होगा y का y का product होगा x square plus 2xy plus y square ऐसे ठीक ओके solve कराईए x into x x cube plus 2 ऐसे ही ठीक है x का multiply x में होगा तो x क्या है और साथ में क्या चल रहा है x का multiply यहां कराऊंगा तो क्या आएगा x y square ऐसा ओके इसके बाद plus y का multiply x square में कराऊंगा तो क्या आएगा x square y x square का multiply y में कराऊंगा तो क्या आएगा x square y plus 2s a ठीक है x भी ऐसे ही ठीक है y into y plus y का multiply y square में y q यह आजाएगा ओके इतनी बात समझ में आती है simple multiply कराऊए अब इसके बाद x q ऐसे ही ठीक है यह मैंने note कर लिया है यहां पर अच्छा एक और चीज नोट कर रहा हूँ plus y q यह note कर लिया मैंने यह आपर अब इसके बाद ध्यान दीजिए 2 x square y यहां लिखा है ओके और 1 x square y यहां लिखा हुआ है कितने हो गए 3 तो 3 x square y फिर से देखिए 2 x y square यहां लिखा है और 1 x y square यहां लिखा हुआ है कितने हो गए 3 तो 3 x y square ठीक यह सब जो quantity थी यह equal चल रही थी किसके x plus y का whole q के equal तो यह आपके पास next कौन सा नंबर आ गया 5th कौन से नंबर के identity आ गई 5th नंबर के identity आ गई x plus y का whole q always equal होता है किसके x q plus y q plus 3 x square y plus 3 x y square इस identity का मैं एक और वर्जन आपको दिखाता हूँ देखिए ध्यान दीजिए x q ऐसे ही ठीक है y q ऐसे ही ठीक है इन दोनों में से कुछ common आ रहा है क्या 3 x और y 3 common आ रहा है ok x common आता है और y common आता है ठीक यहां से 3 गया एक x गया एक y गया क्या बचा के वल एक x और यहां से 3 गया x गया y गया तो plus y यह है इसका दूसरा वाला वर्जन जो ज़्यादा पॉपलर है यह x प्लस y का होल क्यूँ क्या होता है आजसर है x q प्लस y q प्लस 3 x y ब्रैकेट में x प्लस y यह तो इन दोनों में से आप कुछ भी याद कर सकते हैं जो आपको ठीक लगता हो consider करिए x minus y whole q x minus y whole q इसको हम लिख सकते है x minus y और x minus y का whole square ऐसे लिख सकते हैं चीक इसके बाद इसको just expand कर दीजिए x का product कराना है किस से x minus y whole square से चीक है इसके बाद minus y का कराई है किस से x minus y whole square चीक x ऐसे ही ठीक है x minus y का whole square होता क्या है x square minus 2xy plus y square चीक इसके बाद minus y ऐसे ही ठीक है यहाँ भी x minus y का whole square लगा रहा हूं x यह चीक अब इस x का multiply यहाँ पर करा रहा हूं x का multiply जब यहाँ कराएंगे तो आएगा x cube minus x का multiply यहाँ कराएंगे 2 x square y plus x का multiply यहाँ कराएंगे x y square इसके बाद minus y का multiply यहाँ कराएंगे तो minus x square y minus minus plus 2s a ही ठीक है x भी ऐसे ही ठीक है y into y y square minus और plus मिलकर minus y into y square y cube यह चीक यह आ गया अच्छा अब इसके बाद देखिए x q लिक लिए हाँ मैंने okay minus में क्या चल रहा है y q तो यहाँ पर लिख लिए मैंने minus का y q इसके बाद जो जो quantity बची उनको देखिए धान से क्या-क्या बचा हुआ है minus का 2 x square y लिखा हुआ है ठीक और minus का x square y लिखा हुआ है ठीक minus का 2 और minus का 1 यह मिलकर कितने हो गए minus का 3 x square y ठीक प्लस का x y square लिखा हुआ है ठीक और प्लस का 2 x y square लिखा हुआ है तो प्लस का 1 और प्लस का 2 मिलकर प्लस का x y square यह है ऐसा आ गया ओके इसके बाद आगे देखिए x qs e ठीक है minus y qs e ठीक है इन मेंसे minus का 3 x y common लिखा है 3 common आ रहा है x common आ रहा है और y common आ रहा है minus minus प्लस बन गया 3 से 3 cancel x से 1 x cancel हुआ 1 x बच गया और y से y cancel अब इसके बाद minus और plus मिलकर minus आ गया चीक यहां से 3 common गया x common गया 1 y common गया 1 y बच गया और यह सब quantity किसके एक को चल रही थी x minus y का whole q तो यह formula बन गया x minus y के whole q का x q minus y q minus 3 x y और bracket में x minus y और जो दूसरा formula आपको कहीं लिखा हुआ दिख सकता है identity वो यह जो आपके सामने इससे पिछला step था यह तो इसको याद करिए या इसको याद करिए जिसको आप चाते हैं उसको learn करिए और apply करिए कौन से नंबर का है 7 और अब इसके बाद आईगी 8 ठीक 8th identity consider करिए x plus y plus z यह term कहीं लिखा हुआ है और x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x इस तरह से कहीं पर लिखा हुआ है कोई इस form में आपके सामने question आए इस form में जब question आएगा तो हमें क्या करना पड़ेगा पहले x से इसको multiply इसके बाद y से इसके बाद z से लेकिन हमें यह बार बार ना करना पड़े इसके लिए हम एक छोटी से identity बना लेंगे वो identity क्या होगी एक बार expand करके देखते हैं इसको पहले इस x का multiply इस total bracket से होगा x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x x का होगया अब इसके बाद किसका होगा y का इस सबसे इसके बाद किसका होगा z का z का multiply होगा ठीक कराईए multiply देखे ध्यान दीजिए पहले इस x का multiply करा रहा हो इस सबसे क्या आएगा x y square plus x z square x का multiply जब यहां कराऊंगा तो minus फिर x का यहां करा रहा हो x का multiply यहां पर minus का z x square ठीक plus y का multiply करा रहा हो x square y y का multiply करा रहा हो y q फिर से y z square y का होगा इससे अब इस y का यहां पर करा दीजिए x y square minus y square z minus इसके बाद क्या आएगा minus का z या x y z x y z लिख लेते हैं इसको यहां जाएगा y का multiply इससे हो चुका अब इसके बाद बचा है यह term multiply कराना तो z का multiply करा रहा हूँ x square z plus y square z plus z q minus x y z minus y z square minus z square x ठीक इन सब का product करा लेंगे product कराने के सामने आपके सामने यह quantity आ जाएगी अब इस में से जो term cancel out हो सकते हैं उनको cancel out करेंगे for example जैसे कि यहाँ पर देखिए x z square लिखा हुआ है तो कहीं और भी x z square आ रहा होगा देखिए यह आ रहा है यह plus का है और वो minus का तो यह cancel out हो जाएगा ठीक इसके बाद यहाँ जान देजिए minus का x square y लिखा हुआ है ठीक और यहाँ पर plus का लिखा हुआ है तो minus से यह plus cancel ठीक अब minus का z x square है यहाँ मैं कहूँगा x square z है और यहीं पर एक और मिल जाएगा plus का x square z तो यह भी cancel out हो जाएगा ठीक इसके बाद देखिए plus का y z square है और यह minus का y z square है यह cancel out इसके बाद minus का x y square है और plus का x y square यह रहा यह और यह term cancel अब बचा minus का y square z और plus का y square z यह दोनो cancel ठीक अब देखता हूँ क्या क्या क्वांटिटी बची हुई है x q बचा है मेरे पास plus का y q बचा हुआ है मेरे पास plus का z q ठीक minus x y z minus x y z minus x y z कितने minus 3 x y z तो अगर कहीं पर इस तरह की form आती है तो उस form को यह लिखा जा सकता है ठीक x plus y plus z bracket में x square plus y square plus z square minus x y minus y z minus z x इतनी calculation ना करके क्या किया जा सकता है simple x q plus y q plus z q minus 3 x y z यह वाइस वर्सा इसका उल्टा भी हो सकता है अगर यह form given हो तो उसको यह लिखाया सकता है ठीक समझना आ रही है बात तो कोई भी identity right hand side से right hand side को left cake को लिख सकते है या left वाली form हो तो right की form में लिखाया सकता है ठीक है